दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए JMD News चैनल को और दबाएए इस बेल आइकॉन को ताकि आप देख पाए latest news वीडियो सबसे पहले हमारे देश में बालीवुद में ऐसे अभिनेता हुए है जिन्होंने अपनी अभिनेक शमता से न जाने कितनी सारी बालीवुद को हिट फिल्में दी है और ऐसे ऐसे दमदार अभिनेक ये है जिनको आज भी याद रखा जाता है आज हम एक ऐसे अभिनिता के बारे में आपको बताने जा रहे है जिन्होंने अपनी अभिनेक शमता से हमारी इंडिस्ट्री में एक अलग मुकाम हासिल किया है आज हम बात कर रहे है सोनु सूद की जो की एक बहुत अच्छे अभिनिता है सोनु सूद अपनी बाड़ी और पस्नेलिटी के लिए जाने जाते है सोनु सूद ने हिंदी फिल्मों के अलावा तमिल, तेलगू, कंणर और पंजाबी फिल्मों में भी अभिने किया है सोनु सूद को आज के समय के सबसे फेमस खलनायकों के रूट में जाना जाता है आज हम बात करने जा रहे है सोनु सूद की पत्नी के बारे में हम आपको बता दे की सोनु सूद का जन्म 30 जुलाई 1973 को पंजाब में हुआ था और उन्होंने 2002 में आई फिल्म भगत सिंग से बालीवुड में डेब्यू किया था और इस फिल्म के लिए उन्हें अवोर्ड भी दिया गया था इसके बाद उन्होंने सन 2005 में फिल्म सूपर से टालीवुड में काम की शुरुवात की है इन्होंने विलेन के रूट में अपनी अलग पहचान बनाई है जियदातर इन्हें विलेन के किर्दार में ही देखा गया है हम आपको बता दे की सोनु सूपर की पत्नी का नाम सोनाली है इनकी शादी 1996 में हुई थी सोनाली देखने में बहुत ही खुदसूरत है हम आपको बता दे की सोनु सूद एक अच्छे अभिनिता होने के साथ साथ एक अच्छे फिल्म निर्माता भी है हम आपको बता दे की सोनु सूद फिल्म पदमावती में भी नजर आए है